चुकंदर सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। कई लोग इसे सलाद के रूप में खाना पसंद करते हैं, तो कुछ लोग चुकंदर का जूस पीते हैं या सब्जियों में शामिल कर खाते हैं। इसमें कई विटामिन मौजूद होते हैं जो शरीर को कई रोगों से बचाते हैं। चुकंदर में सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, फास्फोरस और भी कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके सेवन से इम्यूनिटी बूस्ट होती है, साथ ही ये स्किन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो चलिए जानते हैं चुकंदर के खाने के क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं। सबसे पहला, खून की कमी को दूर करने में कारगर। चुकंदर में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर में खून बढ़ाने के लिए उपयोगी माना जाता है। अगर आपको एनीमिया है यानी कि खून की कमी है, तो डाइट में जो डॉक्टर हैं वो आपको चुकंदर शामिल करने की सलाह देते हैं। चुकंदर खाने से आपके शरीर में तेजी से खून की मात्रा बढ़ने लगती है। दूसरा, दिल को स्वस्थ रखता है। चुकंदर में मौजूद नाइट्रेट खून के दबाव को कम करता है और इसमें पाए जाने वाले ब्यूटेन खून को जमने से रोकता है। इससे इस तरह चुकंदर दिल से संबंधित बीमारियों के लिए भी मददगार साबित हो सकता है। तीसरा, पाचन शक्ति मजबूत बनाता है। चुकंदर में फाइबर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, जो पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए मददगार है। अगर आपको गैस या कब्ज की समस्या है तो नियमित रूप से चुकंदर का जूस आप पी सकते हो और अपने भोजन को पचाने में मददगार साबित कर सकते हो। अगला, एनर्जी लेवल बढ़ाने में मददगार। चुकंदर में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है जो शरीर की एनर्जी लेवल को बढ़ाता है। इसके लिए आप चुकंदर को धोकर टुकड़ों में कर लें। इसे आप पानी में उबाल लें, छानकर इस पानी का ज़रूर से सेवन करें। ऐसा करने से आपको अपनी बॉडी में एनर्जी फील होगी और आप एनर्जेटिक रह पाओगे पूरे दिन। पांचवा, स्किन के लिए फ़ायदेमंद। चुकंदर में मौजूद फॉलेट और फाइबर स्किन के लिए लाभदायक होता है। इसके लिए आप चुकंदर का रस चेहरे पर लगा सकते हैं। ये कील मुहासों को दूर करने में भी मददगार साबित होता है। चुकंदर और भी बहुत सारे फायदों का खजाना माना जाता है, जिसमें से अगला है याददाश्त बढ़ाने में मददगार। चुकंदर मेमोरी पावर को बढ़ाने के लिए सहायक माना जाता है। इसमें मौजूद कोलिन याददाश्त को बढ़ाने में मदद करता है। अगर दिमाग को तेज करना चाहते हो तो चुकंदर को अपनी डाइट में जरूर से शामिल करें। ये थे चुकंदर खाने के कुछ ऐसे फ़ायदे जिन्हें अगर आप चुकंदर कुछ समय के लिए लगातार खाते हो नियमित रूप से तो आपको ये सभी फ़ायदे मिलने वाले हैं। अगर आप अगले 30 दिन तक जैसा मैं अभी इस वीडियो में बताऊं उस तरीके से चुकंदर का सेवन करते हो तो ये सभी फ़ायदे आपको मिलने शुरू हो जाएंगे आज से 30 दिन बाद। सबसे पहले आपको करना कुछ नहीं है, सुबह सुबह जैसे ही आप सुबह उठे आपको ऊषा पान करना है, यानी कि सुबह उठते ही पानी पीना है। अपना फ्रेश आदि होने के बाद आपको बनानी है एक प्लेट सलाद। उस सलाद में सबसे मेन चीज़ जो होगी वो होगी चुकंदर, दूसरा खीरा और तीसरा टमाटर। ये तीन चीज़ें आपको लेनी है सुबह सलाद में, ठीक है। आप अपने हिसाब से मात्रा रख सकते हो, एक खीरा ले लो, एक चुकंदर ले लो, एक टमाटर ले लो। इन तीनों का सलाद बना करके उसमें काली मिर्च, काला नमक और थोड़ा सा नींबू डाल करके खाओ। इससे आपको चुकंदर के सारे फायदे तो मिलेंगे ही, लेकिन जो आप चुकंदर के साथ खा रहे हो वो भी आपके शरीर में 100% लगेगा और आपको उसके फ़ायदे भी दिखेंगे।
तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, बाय बाय।